जैज जैंद्र जै बोलेना दोस्तों आज एक तारीक का फर्वरी की और बजट है हमारा और कल फैड का आउटकम आज चुका है और जैसा कि आपने सुना कि पाउल साम में तक इंटरेस्टेट नहीं है रेट कट करने में ठीक है तो उसके करना अमेरिकन मार्केट कल साड़े त 200डड गिरा और हमारा मार्केट भी कल जाता रहें हर यह तक Canada मैरे घंट मेरी संटान आज के दिनíanh और मुझे दिया यह दो दो और मुझे पता है इस दिन खेल मैक्सिमम में उसके बाद मार्केट माइनस होता है यह हिस्ट्री मुझे अभी तक तो याद है ठीक है जब से मोधी गोवर्मेंट आई उन्होंने एक तरिक कर दिया फरवरी उसके पहले हमको मार्च में बजट आथा था सबको याद होगा या फरवरी एंड में आता था कि मोधी सरकार्ने सिस्टम इसको फरवरी एक तरीका कर दिया तो देखे यहां पर आज मार्केट में सिंपल है कि फर्स्ट आप जब तक कोमेंटरी चले साथ 11 बज़े से बज़े टेनांस करेगी मेडम तो एक बज़े तक का मार्केट तेजी करेगा यहां से मंदी स्टार्ट है आप यह लिख लो अंटिल अनलेस अगर निफ्टी 21 917 को क्रॉस करके क्लोज नहीं करता है या 21 750 के उपर क्लोज नहीं करता है दोनों फिगर लिख लिजा आप ठीक है इसके नीचे जहां पे भी रहेगा मार्केट मंदी में ही है यह लिख लीज़ेगा लेकिन निफ्टी में सोड़ा सोच समझ के करिएगा क्योंकि निफ्टी जब तक क्लियर कट मंदी आपको 21428 के नीचे की क्लोजिंग पे ही आएगी ठीक है बैंक निफ्टी अल्रेडी मंदा है सब कुछ आपको मंतली क्लोजिंग समझा चुका हूं तो बैंक निफ्टी आज भागेगा तो ठोकना ही चाहिए मेरा मानना है इसम्पल स्टॉप लोस एक ही स्टॉप लोस पूरे इस फ़रवरी सीरीजिंग लेकी स्टॉप लोस एकी स्टॉप लोस अन्छे क्लोज और टार्गेट है इस सीरीज के लिए 15 या 20 तरिक तक का टार्गेट है मेरा मिनिमम टार्गेट है 44,000 उसके बाद 43,000 उसके बाद 42,000 यह तीनों टार्गेट भी आ सकते हैं ठीक है मगर स्टॉप लॉस एक्स्ट्रिक्ट करकी क्लोजिंग 45,996 में आई है अल्मोस 46,000 है चार तीन पॉइंट कम था 3.20 पॉइंट कम था तो मैं सिर्फ चार सो पचास पॉइंट उपर का बोल रहा हूं क्लोजिंग बेशिस स्टॉप लॉस 46,000 और टार्गेट जो बताया मैंने बस निफ्टी में बले नीचे क्लोज कर लेकिन यह संकेत आ जाएगा कि यहां से गिरने वाला है अगर यह साथ सो पचास के नीचे आज बंद करता है कि समझ में आई गया होगा आपको कल भी निफ्टी कुछ साथ सो कुछ पर ही क्लोज था साथ सो पचीस पर तो मैं तो साथ सो पचास बोल आपको बहुत ज्यादा नहीं बोलो हाना 25 इंट्रेड है मैं आपको आज 2917 जा सकता है अगर गया कोई कारण से मुझे बजट भी बहुत इंपेक्ट फुल लगता नहीं मुझे लगता है यहां शौट साथ 11 बज़े साड़े 11 बज़े से स्टार्ट हो जाएंगे लेकिन फिर भी मैं एक बज़े तक निस घ्राकार से पूचके ही काम करियेगा प्लीस यह मेरे टोटल पर्सेल्ग व्यू प्ल पर्सनल व्यू में वक्ल आइप़ील किम मंत्ली क्लोज में एक साबित किया कि पिछले मंद से बले ही उसने 6. नीचे क्लोज किया लेकिन क्लोज किया क्लोजिंग बेसिस 6. नीचे क्लोजिंग आई है निफ्टी की पिछले मंद से और एक clear cut dozy बना है मंतली चार्ट में clear cut dozy बना है ठीक है कि इसके नीचे एक बार क्लोज आईगी इस महिने में यह मान के चलिए आप कि 21, 137 ठीक है यह इसके नीचे एक बार मार्केट जरूर जाएगा क्लोज आई या नहीं है दूसरा या फिर मार्केट 22, 124 के उपर जाए तो वो डोजी फेल हो जाएगा ठीक है और बैंक निफ्टी तो clearly मंतली चार्ट में बहुत ही खराब दिख रहा है मुझे ऐसा लगता है 42,000 भी एचीवेबल है बैंक निफ्टी में अंटिल एंलेस 46,500 के उपर ट्रेवल कर देगा तो 46 में तो खड़ा ही है 500 बैंक निफ्टी में कुछ नहीं होता है जब मैने मैने में चार-चार अज्जार पॉइंट गिरा है ठीक है बट कुछ भी खेलना हो कॉल या पूट के सारे से खेलना अब फ्यूचर से मत खेलना कपड़े उतार देगा कोई भी और आज मैं बोलता हूं जिसकी कल भी मैने यह बोला था जो जो फटाफट सब्सक्राइब के माल काट सकता है और फिर से उल्टी साइड में बैठ सकता है वही लोग खेलना प्लीस इट से क्लियर कट रिक्वेस्ट तो समझदार लोग क्या करें साथ तारिक का बैंक निम्टिका पूट लीजे बारा एक बजे के आसपास जहां तेजी जह कि निफ्टी का पूट लीजे अगा कि साथ तरिक और आठ और कम कॉंटिटी में लीजे ना मैं डाउन साइड मूं लेकि निफ्टी में मैं थोड़ा सा असमंजर्स में हूं क्योंकि निफ्टी ने रिट्रेश्मेंट में 61.8% के ऊपर क्रॉस करके दिखा दिया जो पूरी फॉल आई थी 987 पॉइंट के उसका 61.8% उसने कवर कर लिया था कि बैंक निफ्टी ने कुछ भी कवर निए नौट इवन 50 परसंट खाली 38.2% के ऊपर कल क्लोज के तो मुझे बैंक निफ्टी में गिरावट लगती है अंटिल और लेस 46500 के ऊपर क्लोज करना स्टार्ट कर दें बजट में क्या है का बजट में यह लोग पावन बजट इस से इलेक्शन में इंपक्ट पड़ेगा उनको तो अभी यह लगता है पूरी तरह पॉपूलिस्ट है और जब भी पॉपूलिस्ट बजट आता है बजार को कभी भी पसंद नहीं आता इसको लिख लीजे अनिल सिंग भी कुछ भी बोले ठीक है आपको अना यह लोग को यह लोग मना कभी भी साइड का कोईन का दोनों पहलू कभी नहीं समझाते यह लोग सिब आपको हरा अरा दिखाते हैं वह यह खेती में सूका भी आता है बुरा पिरेड भी आता लाइफ में उसको भी बोल तू आना तो यह पॉपूलिस्ट बजट रहेगा और बजार इसको आड़े हाथ लेगा लिख लीजा इसमें देगा धड़ा धड़ यह चूट वह चूट किसानों को यह वह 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 लिख लीजा और इंटरीम है इनको फेकना बाद में तो फाइनल बजट देगा यह लोग जुलाई म और गुरूप आज से स्टार्ट हो गई है और आज क्योंकि मेरा बहुत खुष्ण मुआ दिना तो आज आज भी आप जोइन कर सकते हो कोई दिखत नहीं है कल से इस गुरूप का दाम आपको पंद्रहाजार लगे है कल से दो तर्क से तो पांच हजार में आप जोइन कर रह ठीक है जो दिखाता हूँ यूटूमें दिखाता हूं वह है लिखा हूँ ए ऐसा कुछ नहीं देता हूँ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रास जो सब्सक्राइब Smith, Borzo, ईसमें आप इस्ताूं में का OAuth कुः करते कँए सा तो ए निभी अधू बच्चे-क्यवा चाहर कमोडिघ तो तो दिखा दे वह स्टोलोजर ऊसे वह एनलिस्ट हो दिखा दो किसी की भी है तो कि अधिए अपको बचाना मोटिव यहां पर ठीक कभी मैं भी रॉंक परता हूं लेकिन आपको लॉजिक मेरा कभी नहीं रहे है और आज का लॉजिक मेरा यह मुझे बजट आज से गिरावट चालवूर लगती है निफ्टी में मैं कन्फॉर्म तब हुझाँगा जब आज 700 के नीचे क्लोजिंग आना स्टार्ट हो जाए ठीक है और 428 के नीचे तो मैं इतना पेलूंगा उसको क्या बोलू करन्फॉर्मेशन 428 के नीचे है लेकिन धील पहला हो जाएगा आज अगर निगेटिव घ्लोज आई ठीक है और आज मैंने का पहला दिन आज की क्लोजिंग बहुत इंपोर्टेंस रखती है मैंने का पहला दिन आप लोग एक्सपारी वाला मत गिना करिए एक्सपारी आपकी 26 को हो गई 27 को गई उसको छोड़ दीजे लेकिन जो एक्चुल फरवरी मैंना स्टार्ट हो रहा है वो आज स्टार्ट हो ठीक है तो पहले दिन की क्लोजिंग बहुत माहिने रखती है अगर पहले दिन निगेटिव है तो पंदरा दिन तक निगेटिव रहेगा ओवरॉल ओवरॉल इसका मतलब किसी दिन भी ग्रीन क पॉजिटिव था तो पंदरा दिन तक पॉजिटिव था लगबग और स्टोला तरिक से कैसा पहला आपको पता है ठीक है जैजरिंद्र जैप यह जनरल है लेकिन ऐसा हमेशा हो जाए इसी को आप लोग एक सत्यमान लोग की यही होता है ऐसा नहीं है एक कैलकुलेशन से बस नौट की ऐसे कोई गैरेंटी है इस ठीक है तो थोड़ा सा जब स्टॉक मार्केट में आते हो ना डू यो रिसेर्चेस जितना इजी लगता है यहां पैसा कमाना उतना ही ही सबसे ज़्यादा डेंजरॉस कामत ट्रेडिंग से पैसा कमाना कि आज बोलता हूं दुनिया का सिब 2 प्रतिशत या 3 प्रतिशत ट्रेडर पैसा कमाता है 97 प्रतिशत ट्रेडर पैसा लूज करता है दोस्तों इसको सीख लो उसका कारण का यह दिखता बहुत हीजिए यार उप्शन ले लूँगा पांच जार में आव पांच ही तो हजार लेकिन आप यह नहीं देखते हो कि पांच जार मतलब पूरा हंड्रेट परसेंट के भी चला जिया है तो थोड़ा सा ऑप्शन हर वक्त खेलने का चीज नहीं है ऑप्शन है ब्रेकाउट ब्रेकडाउन या कोई न्यूज उस पर खेलने की चीज होती है और आप लोग क्या क एकाथ बार आपका 30 का 300 हो जाएगा ओप्शन में लेकिन कितनी बार 300 300 का 30 होगा वह आपका भूल जाते हो ठीक है जै जिनिंद्र जै बोले ना जै